हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बोनेट वाली cap. इसको बोनेट वाली cap भी बोलते हैं। ये रेडीमेड बाज़ार में मिलती है, वो वूलन की मिलती है, लेकिन आज इसको हम बनाएंगे कॉटन के कपड़े से। सेम हमारा लुक रहेगा, जैसे हमारा रेडीमेड का लुक रहता है वैसे ही इस cap का भी लुक आएगा। तो आप भी एक बार ट्राई करके देखना। और इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन करके बताऊंगी पूरा डिटेल से कि कैसे आपको बेबी का नाप लेना है और किस हिसाब से आपको कपड़ा लेना है। तो देखिए, जैसे आपको अब बेबी का नाप कैसे लेना है वो देखना है। सबसे पहले बेबी चाहे कितने भी साल का हो, छः महीने का हो या एक साल का हो या दो साल का हो, देखिए जैसे आपको बेबी को ऐसे खड़ा करना है सामने, और जो बेबी का एक कान है यहाँ से आपको इंची टेप रख के सर के ऊपर से लेकर जाना है और दूसरे कान तक। ये देखिए जैसे यहाँ पे आठ इंच आ रहा है, अब आपके बेबी का कितना आया, जैसे आपके बेबी का आया है बारह इंच, तो आपको बारह इंच ही कपड़े की लंबाई रखनी है और बारह इंच ही कपड़े की चौड़ाई रखनी है। इसमें जैसे एक कान से दूसरे कान तक मेरे बच्चे का आया था तेरह इंच, तो मैंने इस कपड़े की तेरह इंच ही चौड़ाई रखी है, तेरह इंच ही लंबाई रखी है। चौकोर कपड़ा लेना है जितना आपका आए। ये मैंने रखा है अस्तर का कपड़ा, सेम रहेगा हमारा, जितना हमारा मेन फैब्रिक है उतना ही हमारा अस्तर का कपड़ा है। ऐसे सेंटर से फोल्ड करना है और फिर एक फोल्ड और करेंगे हम ऐसे। अब जो ये बंद साइड है, ये कोना, यहाँ से हम इंची टेप को रखेंगे और देखेंगे आगे हमारा कहाँ तक आ रहा है। देखिए ये मेरा आ रहा है साढ़े छः इंच, तो अब मैं इंची टेप को ऐसे घुमाऊंगी और जहाँ हमारा साढ़े छः इंच आ रहा है वहाँ पे निशान लगा लूँगी। ऐसे आपको भी जहाँ आपका साढ़े छः इंच आ रहा है वहाँ पे निशान लगा लेना है। इंची टेप को हम घुमाते जाएंगे और साढ़े छः इंच पे निशान लगाते जाएंगे और अब इस निशान को हम डार्क करके कटिंग कर लेंगे। ऐसे आपको जहाँ पे निशान आए थे वहाँ पे ऐसे कट कर लेना है। ये हमारा गोल कपड़ा कट जाएगा अब एकदम से, तो बिगनर्स के लिए बहुत इजी हो जाता है ऐसे। तो देखिए ये गोल कपड़ा हमारा कट चुका है। अब इस पे हम ये ऊपर जो है ये मेरे कपड़े की सीधी साइड है और इस पे हम लगाएंगे पूरे पे सिलाई लगाएंगे किनारे किनारे पे। जो हमारा किनारा है इस पे हम सिलाई लगा देंगे तो फिर ये हमारा कपड़ा इधर उधर हिलेगा नहीं जब हम इसमें प्लेट्स डालेंगे। अब हम डालेंगे इस पे प्लेट्स, और प्लेट्स आपको कहाँ से डालना है, कहीं से भी आप इसके प्लेट्स डाल सकते हो। तो देखिए मैं यहाँ से प्लेट्स डालना स्टार्ट कर रही हूँ। नॉर्मल प्लेट्स डालनी है आपको, बड़ी भी नहीं डालनी है, छोटी भी नहीं डालनी है, मीडियम साइज की डालनी है ऐसे। ये देखिए नॉर्मल आप जैसे नॉर्मल प्लेट्स डालनी है इसमें, छोटी बड़ी नहीं करनी है, एकदम बराबर प्लेट्स डालनी है। इस तरीके से आपको प्लेट्स डालनी है।
और डालनी कितनी है वो देखिए, जो हमने कपड़ा लिया था हमारा तेरह इंच मैंने कपड़ा लिया था, तेरह इंच ही कपड़े की चौड़ाई रखी थी, तेरह इंच ही कपड़े की लंबाई रखी थी। तो अब मैं प्लेट्स भी तेरह इंच पर ही डालूँगी। जैसे आपका बारह इंच आया था तो आपको बारह इंच तक प्लेट्स डालनी है, अगर ग्यारह इंच आए तो आपको ग्यारह इंच तक प्लेट्स डालनी है। मेरा आया था इसमें तेरह इंच, तो तेरह इंच का मैंने कपड़ा लिया था, वो ही मैं तेरह इंच पे इस पर प्लेट्स डालूँगी। अब आपको पता कैसे चलेगा कि तेरह इंच हो गया, तो देखिए इस तरीके से आपको नापना है, जहाँ से आपने प्लेट्स डालना स्टार्ट किया था वहाँ से लेके और जहाँ तक आपने प्लेट्स डालनी है वहाँ तक। अब मेरा यहाँ पे तेरह इंच आ गया जहाँ तक प्लेट्स डालनी है, तो मेरा ये पूरा हो गया। अगर आपका कम ज़्यादा हो जाए तो आप खोल के दूसरी और प्लेट्स भी डाल सकते हो। अब ऐसे इसको बराबर रखना, प्लेट से प्लेट्स एकदम ऐसे बराबर रख लेना है इस तरीके से। और अब यहाँ से हम हल्की गोलाई सी दे के देखिए ऐसे शेप लगा लेंगे। तो यहाँ से जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है जो पीछे की साइड आएगा हमारे बच्चे के गर्दन की साइड में, वो कपड़ा है ये, इसको एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसको हम कट कर देंगे। अब हम लेंगे दूसरी पट्टी। तो ये देखिए मैंने दूसरा कपड़ा लिया है, इसकी चौड़ाई मैंने साढ़े तीन इंच रखी है। ये देखिए ऐसे साढ़े तीन इंच रखी है, तीन इंच भी ले सकते हो अगर आपको आगे से थोड़ा छोटा चाहिए बोनट तो तीन इंच भी ले सकते हो। और इसकी जो लंबाई है वो मैंने तेरह इंच रखी है। जैसे हमने तेरह इंच का चौकोर कपड़ा लिया था तो तेरह इंच ही आपको पट्टी की लंबाई रखनी है। इधर से मैंने इस पर पेस्टिंग पेपर चिपका लिया है, बुकरम भी बोलते हैं, वो मैंने चिपका लिया है ताकि यहाँ से ये हमारा टाइट रहे। और ये नीचे मैंने लिया है अस्तर का कपड़ा, सेम है हमारा जो हमारा मैन है वैसे ही ये नीचे अस्तर का भी बराबर है। ऐसे कपड़े को रखना है, ये देखिए इस तरीके से। और फिर हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे सेंटर से, ऐसे फोल्ड करना है। फिर इस पे हम लगाएंगे निशान। तो जो बंद साइड है इस साइड से ऐसे निशान लगाएंगे और वहाँ उस कोने पे ऐसे मिला देंगे। देखिए पहले आप हल्के हाथ से लगा के फिर आप डार्क कर लेना अगर नहीं लग पा रहा है तो, लेकिन लग जाता है, इजी है। फिर इसकी हम कटिंग कर लेंगे तो इसका लुक कुछ इस तरीके से आएगा, ये देखिए। अब हम यहाँ से इस कपड़े को तो ऐसे रखेंगे और फिर इसके ऊपर हमारा ये अस्तर का कपड़ा रख के इस पर हम जो गोलाई है इस साइड में सिलाई कर देंगे। ये देखिए अंदर इसकी मेरी जो है ऊपर सीधी साइड है। अब ऐसे इसकी सिलाई करनी है जो गोलाई साइड थी उस साइड में, और छोटे छोटे कट्स लगाने हैं। फिर हम इसको पलट लेंगे तो फिर ये बहुत ही सही अच्छे से पलट जाता है कट्स लगाने के बाद में। ये देखिए मैंने इसको पलट लिया है और अब इस पर आयरन कर लेना है। तो मैंने आयरन भी कर लिया है इस पर। अब इस पर हम लगा देते हैं यहाँ पे दाब सिलाई। ये देखिए इस तरीके से ये मैंने दाब सिलाई लगा दिया है। अब इस पर अटैच करेंगे हम अपनी cap के ऊपर। तो देखिए मैंने cap को सीधा रखा है, ये cap को सीधा रखा है ऐसे, और जहाँ से हमने प्लेट्स डालना स्टार्ट किया था वहाँ से हम अपनी ये पट्टी अटैच कर देंगे इस पर। पट्टी के अंदर है सीधी साइड, ये देखिए इस तरीके से एकदम सीधी सिलाई करनी है और ये यहाँ तक आएगा जहाँ तक हमने प्लेट्स डाली थी। फिर इस पट्टी को ऐसे पलट लेना है ऐसे।
और इस पर अब हम लगाएंगे दाब Silai इसके ऊपर। तो ये देखिए ये आगे की साइड में रखना है इसको और यहाँ हम दाब Silai लगा देंगे इस तरीके से। तो इसका लुक बहुत ही अच्छा आता है फ्रेंड्स, आप भी एक बार ट्राई करके देखना। जैसे ऊनी जो cap होती है वो पहनाते हैं हम बच्चे को, थोड़ा सा सर में खुजली भी होती है और कॉटन के कपड़े से खुजली भी नहीं होती है। ये मैंने दूसरी पट्टी ली है, ये एक इंच चौड़ी रखी है मैंने। आप लेस भी अटैच कर सकते हो, मैं इसमें पट्टी अटैच करूँगी। और देखिए ऐसे आपको किनारे पे इसको फोल्ड करके सील लेना। एक साइड से हम पट्टी को बंद कर लेंगे और पलट लेंगे, फिर जैसे नॉर्मल हम पट्टी को पलटते हैं वैसे ही पलटना है। तो ये देखिए बहुत ही इजी है, जैसे पलटना भी आप एक इंच चौड़ी पट्टी लेके फिर कोई आप नुकीली चीज़ से ऐसे पट्टी को पलट सकते हो। तो मैंने पलट लिया है। अब जो ये हमारी Silai है ये हम रखेंगे बीच में और इस पर आयरन कर लेंगे हम। तो देखिए मैंने आयरन कर लिया है, ये जो Silai है ये मैंने बीच में रखा है, हालांकि फ्रेंड्स ये दिख नहीं रही है थोड़ी। तो अब जो Silai है वो तो हमारी अंदर की साइड में हम रख देंगे पट्टी के। अब देखिए ऊपर जहाँ हमारी Silai नहीं दिख रही है वो पट्टी हम ऊपर की साइड में रखेंगे और इस पर हम Silai करेंगे। देखिए ऐसे पट्टी को अटैच करना है, एक साइड में हमने पट्टी को अटैच कर दिया है, दूसरी Silai भी हम कर देंगे तो ये पट्टी हमारी अटैच हो जाएगी। जो हमने पहले Silai की थी उसी पे पट्टी को रख के और ये इस पट्टी पे Silai कर दिया है मैंने, दो Silai कर दिया दोनों साइड में एक एक। देखिए अब ये पट्टी हमारी अटैच हो गई। अब हम जो बांधने के लिए डोरी होती है वो लेंगे। ये मैंने पट्टी रखी है, डेढ़ इंच चौड़ी है इसकी और लंबी है ये चौबीस पच्चीस इंच आप ले लेना। तो अब आपको पट्टी आगे छोड़नी है जितनी आपको बांधने के लिए डोरी चाहिए, बच्चे के लिए आपको बांधने के लिए कितनी डोरी चाहिए वो रखनी है, छोड़ देना है इतनी जितनी आपको चाहिए। ये मैंने छोड़ दिया है, मुझे बांधने के लिए इतनी डोरी चाहिए तो ये मैंने छोड़ दिया है। फिर आगे हम अपनी cap रखे, पट्टी को भी ऊपर पट्टी की सीधी साइड है और cap की भी ऊपर सीधी साइड है और ऐसे अटैच करना है। देखिए इस तरीके से। अब पट्टी को हम पलट लेंगे इधर। तो पलटने के बाद में देखिए पहले हम देख लेते हैं अपनी दोनों साइड में पट्टी बराबर हो। यहाँ पे अगर छोटा बड़ा है तो आप जो बड़ा है उसको कट कर सकते हो। देखिए ये मेरा इतना बड़ा था, मैंने कट कर दिया। अब देखिए जैसे इस पट्टी को हम पलट लेते हैं और एक फोल्ड इधर से करेंगे और एक फोल्ड इधर से करेंगे और फिर हम नेक्स्ट फोल्ड करके इसके ऊपर ऐसे Silai कर देंगे तो ये हमारी पट्टी अटैच हो जाएगी। फिर ये देखिए ऐसे एक फोल्ड हमारा पहले कर लिया, फिर दूसरा ऐसे फोल्ड करके फिर इसके ऊपर ऐसे फोल्ड करना है और ये इस पर Silai कर देंगे फिर इस तरीके से। तो ये हमारी पट्टी फिर इस पर अटैच हो जाएगी इस तरीके से। देखिए अभी हमने पट्टी लगा ली है, जो हमारी बांधने के लिए डोरी होती है वो हमारी बन चुकी है देखिए। और अब इस पे हम लगाएंगे लटकन। तो ये जो हमारा cap में ही जो cutting किया था कपड़ा वही कपड़ा है फ्रेंड्स, मैंने अलग से नहीं लिया है। तो इससे हम अपनी लटकन लगा लेंगे। आप लटकन लगाना चाहो तो लगा सकते हो, नहीं आप स्किप भी कर सकते हो। तो जो अब एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम कट कर देंगे। अब इसको पलट लेते हैं हम अपने इसको लटकन को।
और यहाँ से आगे से जितना आपको चाहिए उतना रख लेना और फिर आगे से आपको थोड़ा सा हल्की सी गोलाई दे के कट कर लेना है। ऐसे ही हम दूसरा भी बना लेंगे। तो देखिए मेरा ये दोनों बन चुके हैं, मैंने ये रेडी कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा और अच्छा लुक देने के लिए हम इसमें बटरफ्लाई बनाएंगे। तो ये देखिए मैंने साढ़े चार इंच कपड़ा लिया है, साढ़े चार इंच ही इस कपड़े की चौड़ाई है, साढ़े चार इंच ही इस कपड़े की लंबाई है। ऐसे फोल्ड करना है, ऐसे फोल्ड करके जैसे हमने cap में गोलाई दे के काटा था वैसे ही इसकी भी गोलाई लगा के काट कर लेना है। आप वैसे नॉर्मल भी ऐसे शेप लगा के काट सकते हो। तो मैंने नॉर्मल ऐसे शेप लगाया है और जो हमने शेप लगाया इस पर हम कटिंग कर देंगे। इस, इस कपड़े को भी हमें गोल काटना है, ये कपड़ा हमारा गोल कटना चाहिए। तो देखिए मैंने काट लिया है। अब इसको एक बार हम खोलेंगे हाफ सर्किल और अब जो ये खुली साइड है यहाँ पे हम कर देंगे सिलाई इसकी। ये देखिए ऐसे अभी मैंने सिलाई कर दी है। अभी इस पर हम छोटे छोटे कट्स लगा देते हैं और जो ऊपर का एक पार्ट हम लेके उसको कट कर लेंगे थोड़ा पलटने के लिए। एक पार्ट से ही फ्रेंड्स ऊपर वाला मैंने काटा है, दोनों पार्ट्स मत काट देना, ऐसे एक पार्ट्स काटना आपको ऊपर वाला और फिर इसमें पलट लेना है यहाँ पे ऐसे। ये देखिए इस तरीके से पलट जाएगा। पलट जाने के बाद में आपको ये कोने भी निकाल लेने हैं, अच्छे से निकाल लेना है और आयरन कर लेना है इस पर। मैंने आयरन भी कर लिया है, कोने निकाल लिए हैं। अब इसका जो सेंटर है यहाँ से हम अपने सुई धागे से सिलाई करेंगे। देखिए सीधी सिलाई करनी है, नॉर्मल जो हम सिलाई करते हैं वो, और फिर हम धागे को ऐसे खींच लेंगे। खींच लेंगे तो ये यहाँ से इकट्ठा हो जाएगा पूरा और फिर इस पर पलट देते हैं धागा। तो ये हमारा एक बटरफ्लाई बन के तैयार हो जाएगा। देखिए अब ये इस पर हम लगा देंगे तो ये हमारा एक बो जैसा भी लुक आएगा इसका और बटरफ्लाई जैसा भी आएगा, बहुत ही सुंदर लगेगा इससे इसका लुक। और ये इस पर हम अटैच कर देंगे, धागे से सुई से ही करना है इसको, ऐसे नॉर्मल आपको सिलाई करनी है यहाँ पे इसको अटैच करने के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने अटैच कर लिया है, बहुत ही सुंदर लुक आया फ्रेंड्स इसका। देखिए मैं आपको पीछे से भी दिखा देती हूँ, ये देखिए पीछे से और ये देखिए हमारे आगे से इसका एकदम रेडीमेड जैसा लुक आया। आप भी फ्रेंड्स आप एक बार बना के ट्राई करके देखना। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसका लुक है। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना, और अगर आपको कहीं भी वीडियो में कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप मेरे को कमेंट्स करके पूछ सकते हैं, मैं आपका कमेंट्स का रिप्लाई करूंगी। Thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई cap के साथ। Bye friends, thank you.